श्री गजेंद्र सिंग सेखावज जी, अपने वरिष्ट मेता केंद्रिय मंत्री, श्री हर्दीप सिंग पूरी जी, भारतिय जनता पार्टी के राष्क्रिय महामंत्री, सांसक दोसियंत गौतम जी, पार्टी के वरिष्ट मेता मनिंद्र जीत सिंग सिर्शा जी, यहां उपस्थित है, और लंबे समय से विकास को गती देने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी में आस्था प्रकट करने हैं तू, लगातार देश के कोने कोने से लोग पार्टी की सदस्ता ग्रहन कर रहे हैं, भिन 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 पार्टियों से, भिन भिन संगटनों से, मानिय प्रधान मंत्री जी के नित्रित में और भारतिय जनता पार्टी में आस्था प्रकट करते हुए, पार्टी की सदस्ता ग्रहन कर र आज इस जोईनिंग कारेकर में हमारे मद्दे में उपस्तित हमारे वरिष नेता पर्रम आज़ने गजजजजशिक सहवकावत जी जो पंजाब के चुनाव परभारी भी हैं और भारती जिनता पार्टी का वरिष्टता के इत्माननाते बहुत कारे भी देख रहे हैं हमारे मद्दे मद्दे उपस्तित कैंद्रे मंदी आदर्ने सिरी हर्दीप सिंग पूरी जी आदर्ने सिर्सा जी और आदर्ने संजे म्यूग जी आज पूरे देश के अंदर खास कर पंजाब के अंदर जिस परकार से परम आदर्ने देश के परधान मनती नरेंदर मोदी जी की स्विकारता बढ़ रही है उनकी सिविकारता को देखते हुए आपने देखा होगा कि एक बहुत बड़ा कारिकरम पास्तारी को वहाँ पर होना था किस परकार से वहां कांग्रेश पुलिस ने जनटा को रोकने का काम किया उसके बाद में वहाँ पे जनता में आक्रोश है और जनता आधने मोदी जी के परती अपनी संबेदना रखते हुए उनको समर्थन देते हुए क्योंकि मोदी जी ने बहुत बड़ी सोगात पंजाब के लिए देनी थी और पंजाब की आम जनता उससे अपना आपको विमुक समझ रही है इस कारण से हमारे यहाँ पर भार्ती जनता पार्टी में चंदीगड में और लगातार जहाँ पर जोइनिंग करने वालोगी संक्या अधिक है हमारी साथ में आप बैठे हुए हैं दूसरे स्री कमर सिंग टोड़ा जी जो सिरी हर्मेल सिंग टोड़ा जी पूर कैवनेट मंती रहें पुट्र हैं पुट्र हैं आप अध्यक्स पंत रतन चथेदा गुर्चन सिंग टोड़ा में मुले ट्रस्ट एंजिनियर अधिक हैं जो भी जाजनीती चेत्र में बड़ा सहबागीता निवाती हैं साथ में हमारे मद्ध में उपस्तित हैं शीरी गुर्दीप सिंग गोशा जी जो जन्र सेक्टरी हैं शीरोमनिय काली दल के आप अध्यक जूत अकाली दल जाना के भी रहें आप पूर्व अध्यक् संक्या के अंदर भारते जन्ता पाट्री में ज्वाइन करने वाले बहुत पर्मुक कारे करता वे उनकी साथ में हैं और शीरी ध्रमबिर सरीन जी जो पूर कांसलर है हम रसर से पूर्व जेर्न मार्किट कमेटी के हैं मैं उन सब का स्वागत करता हूं और निवेदन करता जिए अधिर सेखावती सभी को और अर्दी पुरी जी और सिर्साजी सब उनको पठका और पुष मुष देकर उनको ज्वानि करेंगे उसके बाद में हमें शीरी अर्दी पूरी जी और सेखावाजी का मागता सब परापता होगा अर्विंद खन्ना जी अर्विंद खन्ना जी अर्विंद खन्ना जी अर्विंद खन्ना जी महीं ताल का तोफड़ा जी बहुत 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 बश्याजी अर्विंद खन्ना जी आओ जी आओ अर्विंद खन्ना जी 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 जैसा परिशे करते वे अभी आदने दुशंद गौतम साब ने इनके बारे में हम सब के सामने ये बताया कि दो बार लगातार ये विधायक रहे और दो बार विधायक रहने के बाद में इन्होंने कुछ समय तक राजनीती से विराम लिया लेकिन एक बार फिर सक्रिये राजनीती मन सब लोगों के बीच में इन्होंने प्रवेश किया है एक विशे जो इनके साथ में जुड़ा हुआ है पंजाब के जिस क्षित्र संगरूर से ही आते है वहां संगरूर में इनकी एक स्वेंसेवी संस्था उम्मीद नाम से काम करती है जो ऐसे सारे सरवहारा और बेसाहरा लोगों की सहायता के लिए पूरे उस क्षित्र में एक जाना पैचाना नाम है आपने स्वेर्जित धन से बेसाहरा लोगों को सहारा देना और अनेक तरह की सामाजिक गतिविदियों के माध्यम से अनेक तरह के बहु आयामी सामाजिक सरुकार के काम ये करते रहते हैं हमें अत्ति प्रसनेता है हम सब के परिवार में एक युवा चहरा जिनका एक बहुत पुराना पंजाब की राजनीती में प्रितिष्ठित परिवार जो रहा है उससे प्रितक्षन आता है श्री कमरवीर सिंग जी टोड़ा साब और उनकी पत्नी आदनिया महरीन टोड़ा जी हमारे परिवार में आज सम्मेले तो ही है उनकी माता जी भी आज यहां उपस देते कि तो जैसा संकेत आदनिय दुशन जी ने किया था श्री कमरवीर सिंग जी के नाना आदनिया सदार गूचन सिंग टोड़ा साग अनेक दशकों तक पंजाब की राजनीती के सबसे प्रभावी व्यक्तित्व ऐसे जाने गए 27 साल तक तो आदनिया स्वर्गे तोरा साब जो है वो शिरुमनी गुरुद्वारा प्रभंदक कमेटी के अध्यक्ष रहे और शिरुमनी गुरुद्वारा प्रभंदक कमेटी को एक नई उंचाई तक पहुंचाने का काम भी आदनिया तोरा साब ने किया था लोगसवा और रज्जे सवा में भी पंजाब का लंबे समय तक आधनी सर्गी तोरा साब ने प्रतिनेदिते किया था इनके पिता आधनी हरमेल सिंग साथ पंजाब सरकार में पूर कैबिनेट मंत्री रहे और मैं विश्वास के साथ में ये बात कह सकता हूं कि इस युवा चहरे के साथ में जिनके पीछे इतनी बड़ी पारिवारिक फिश्ट भूमी में है भरतिय जन्ता पार्टी के परिवार में सम्मेलित होने से नकेवल भरतिय जन्ता पार्टी की ताकत बढ़ेगी शक्ति बढ पादली श्रीक गुर्दीप सिंग गोशा सब जो शिर्मानाई अकाली दल के राष्ट्य महासेक्षिव थे उन्होंने भी आज भरती जनता पार्टी परिवार में आना ऐसा स्विकार किया है यह अप्षिर्मानी अकाली दल के युवा मुर्चा के उनकी जो यूथ विंगे उ अपना एक व्यापक संपर्क और संबंध है इनके आने से भी निश्चित रूप से बारती जनता पार्टी की शक्ति बढ़ेगी आदेश्री धर्मवीर सरीन जी जो अमरत सर में एक जाना पैचाना नाम है अमरत सर के शहर की राजनीति में अपनी विशिष्ट पैचान रखते हैं इन सब के साथ साथ में आज एक लंबी सूची चंडीगड में भी बरतीजनता पार्टी में नए संम्मिल्यूत होने वाले सदस्यों की आपके सामने आने वाली है जो राजनीतिक प्रिष्टभूमी में काम करने वाले लोग अनेग बार विधायक रहें ऐसे लोग विबिन बोर्ट के चेर्मेन वर्तमान में होने वाले लोग, ऐसे अनेक लोग भारतिजनता पार्टी के परिवार में समिलित हो रहे हैं। मैं इस विशे में आगे कुछ बात करूं उससे पहले, चंडिगट में भरतिय जनता पार्टी ने विजय श्रीक तरजी किये, वहां मेयर भरतिय जनता पार्टी का बनाएं, उसके लिए भरतिय जनता पार्टी चंडिगट युनिट को, इकाई को मैं बदाई देना चाहता हू और निश्चिती ये जो शुरुवात ही है ये शुरुवात आने वाले समय में पंजाब के चुनाव के परिणामों की तरफ सपष्ट संकेत करती है जैसा अभी आदनिय दुश्चिन जी ने कहा कि पिछले पांच तारीक को एक नए इतिहास का सरजन पंजाब की राजनीति में होने वाला था जिस उत्साह के साथ में पंजाब के हर एक विधान सबाक शित्र से हजारों की संक्या में लोग निकले थे मुझे लंबे समय तक राजनीतिक शित्र में काम करने का अनुभव है मैंने कभी नहीं देखा कि किसी एक समय में जब इतना मौसम एडवर्स हो इतनी मौसम खराब हो बरसात बरसरी हो कोहरा हो उसके बावजूद भी स्वय प्रेड़ना से लोग आकर के बसों में बैठे हजारों की संक्या में बसे रवना हुई पंजाब प्रदेश में कुल बसे जितनी अवेलबल हो सकती थी उसके अतरिक्त हर्याना से, हिमाचल प्रदेश से, राजस्तान से और कुछ संक्या में जमू से भी लगबग इन चार प्रदेशों से एक हजार खाली बसे हमको जोटानी पड़ी थी लाखों लोग अपने घर से निकल करके खराब मौसम के बावजूद भी माने प्रदान मंत्री जी की बात को सुनने के लिए उनसे मिलने के लिए और प्रत्यक्ष उनकी बात को अग उन वो जो पंजाब को देने वाले उसका अनुभो करने के लिए वहां अपने घर से निकल करके रवाना हुए थे लेकिन राजनीतिक कारेकरताओं ने पुलिस और परशाषन और सरकार के मिली भगत से जिस तरह से उन सब को रोका नाके वहल कारेकरताओं को आने से रोका अप DP को प्रदानमंत्रीजी को भी उस कारक्रम में जाने से रोका गिया मने प्रधानमंत्रीजी जो को हो पाझादी का अमरत महोथ सभ के तहट कि शहीदों को नमन करने के लिए मनमें पवित्र भाव लेकर के हुसेने वाला साब जाने वाले थे वहां जाने से भी उनसे रुका गया हजारों करोड की जिन परियोजणाओं का शिलन्यास मानिय प्रधान मलंत्री जी करने वाले थे उस कारेकरम से भी पंजाब की जंता को मरूम रखा गया जैसा मैंने कहा कि एक नया इतिहास सजित होने वाला था ब्राजनेतिक शित्र में पंजाब में आज तक जितनी बड़ी संक्या में लोगों का 21 करण नहीं हुआ था उससे बड़ी संक्या में 21 करण होने वाला था उस दिन वो इतियास तो सजित नहीं हुआ लेकिन भारत के लोगतांतरिक इतियास में एक काला अध्याय उस दिन जरूर लिखा गया कि देश के प्रदानमंतरी के सुरक्षा में सेंद लगाएगे लेकिन भारतिय जनता पार्टी के करेकरताओं का उत्सा उसके कारण से उनका संकल्प जो है उसके कारण से इस घटना के कारण से कई कई गुना और बढ़ा है और भारतिय जनता पार्टी का करेकरता और अधिक द से सामचिक शुत्र से लोगों का लगातार निरंतर आने का करम बनाएं यह इस बात का ध्योतक है कि पंजाब के भविश्य की चिंता करने वाले लोग भविश्य का पंजाब जो है वो गरिमा मही अतीत वाले पंजाब का वाको वापस वैसा ही पंजाब बने खुशाल से युक्त पंजाब बने इस लक्षे को लेकर के संकल्प को लेकर के अनेक लोग बारती जिंता पर्टी के परिवार में सम्मिलित हो रहें मैं उन सब का स्वागत करते हुए इस संकल्प के साथ में के हमारी एकत्रित शक्ति जो है निश्चित रूप से इस चुनाव में एक न